रिवीजन एवरीफिंग में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत सागत हैं तो कैसे हैं आप लोग आप सब बहुत ही अच्छे होंगे देखी आज का जो हमारा जी के का टापिक है वह बीभी ने दोस्तों की संसद की नाम है ना तो देखिए जो जब हम एक्जाम दे इते हैं अगर माँ पे जीकिया है आ यह भी पूछ लिया जाता है की कोई संसक्त का नाम दे दिया जाए गार पूछ लिया जाएगा की मारीजी अगर घो आएट मशनला जाय की संसद के नाम तो सबसे पहले हैं हमारा भारत जो जिसकी संसद का नाम संसद ही है क्योंकि इसी से हम समझ पा रहे हैं कि संसद होता क्या है फिर उसके बाद है पाकिस्तान जिसकी संसद का नाम है नेशनल असेंबली फिर है ब्रीटें जिसकी संसद का नाम पारलिया मिंट है और ब्रिटेन के बारे में आप खासियत और याद रखेगा कि ब्रिटेन के पास अपना कोई लिखित सम्विधान नहीं। फिर उसके बाद है जर्मनी। जर्मनी की संसत का नाम है भूम स्टेट। फिर है USA। USA यानी की संयुगत राज अमेरिया। इसकी संसत का नाम है कॉंग्रे और जो USA है उसकी संसत का भी नाम है Congress और जो USA का सम्विधान है हमसे 200 साल पुराना है यह भी पुराना यह भी पुराना तो USA की संसत का क्या नाम है Congress फिर उसके बाद है Bangladesh जिसकी संसत का नाम है जाती यह संसत यह तो आप याद ही रख सकते हैं फिर है Taiwan और उसकी संसत का नाम है यॊँवान ताईवान यानि ऑन ऑनों दोरें मैच कर दाया कर दो बहुन इसके बाद है इसराईल इसकी संसत का नाम है नेशत ठीक है पिर अगला है जापान है जापान की संसत का नाम है इसको भी आप लोग अराम सियाथ कर सकते हैं जैसे जापान है इस में देख लीजिए क्या है पान आ और यह है और डायट और डायट भी खानें पीने से माय इसे फाहरे अना भी खाने-पाने से मार्ग आन नार्वे की संसत का नाम है इस्टोर्टि और इसको भी आप लोग आराम सियात कर सकते हैं अगर नार्वे को हम नाव बना लें तो मालीजिए अगर आपकी नाम पानी घुश गया है तो आप उसको कैसे बनाएंगे मतलब उसको बाहर कैसे निकालेंगे टोटी लगा कर देखी यहां पर है ना टोटी यानि की स्टोर्टि तो जो नार्वे की संसत का नाम है वो है इस्टोर्टि फिर अगला है आयरलेंड इसकी संसत का नाम है डेल आयर और इसको भी आप याद रखते के यह आयर है ही और इधर भी आयर ही लिखा है तो आयरलेंड की संसत का नाम क्या है डिल आयर फिर उसके बाद है ऑउस्ट्रेलिया इसकी संसत का नाम है पारलिया मिंट फिर अगला है Spain इसकी संसत का नाम है courtes और इसको भी आप लोग आरामसियात कर सकते हैं पूछे कैसे क्योंकि देखे spain में है ben और यहांपे है court देखिए जो पेन वगयरा होता है वह हम दो court में लगाते हैं तो जो इस बेन की संसद है उसका नाम है कोर्टिस फिर अगला है नेपाल नेपाल के जो संसद है उसका नाम है राष्ट्री यह पंचायत इसको भी आप लोग याद रख सकते क्योंकि यह लिखा है पाल पाल का क्या अर्थ होता है बिच्छाउना जो जमीन पे बैठने से पहले बिच्छाय जाता है तो देखे जो गा नाम है राष्ट्रिय यह पंचायत इसके बाद है रूस जो संसध है उसका नाम है टियूम फिर फिर अगला है चीन जिसकी संसद का नाम है नेप नेशनल पीप्छ कॉंग्रस फिर अगला है इरान ही pressures की संसद का नाम मजलिस देखिए उधर मालदीव की संसत का नाम भी मजलिस था और इधर इरान की संसत का नाम मजलिस है तो दोनों में आप आफ़ानिस्तान में वर्तमान में बहुत जादा ही लडाई जगड़ा हो रहा है यानि बहुत ज़्यादा सseits터 तो स Maps तो जो अफगानिस्तान है इसकी संसद नाम है सोरा, यह केवल याद करने के लिए हम आपको बता रहे हैं इसको बहुत ज़्यादा बिल से मत लगाई है ठीक है तो फिर उसके बाद है स्विर्जर लैंड, स्विर्जर लैंड की जो संसद है उसका नाम है फेडरल असेंबली उसके बाद है पोलेंड पोलेंड की संसर्ट का जो नाम है वो है तो जिम इसको भी आप लोग याद कर सकते हैं देखिए यहाँ पे क्या है पोल पोल का क्या आथ होता है छड़ी और यहाँ पे है जिम आप लोग जब जिम जाते होंगे तो वहाँ पे बहुत सारी छड़ी रखी होती होगी मतलब जो करने के काम में आती है या पिर एंसे हमाल लीजिए कि जिम में बहुत सारेhehe होते है है ना तो देखिए जो पॉल्लैंड की संसर्ट का क्या नाम है गजग क फिर उसके बाद हैं मंगोलिया मंगोलिया की संसर्ट का नाम है खुरल ठीक है पिर है डेनमार्क और नमार्क की संसत का नाहीं फोल केर इंधियर कीज़ stuk कर मदन उसके बाद हैं मिश्र और मिश्री संसत का नाहीं पीपूल असेंबली थी यह कुछ हमारे देश और उनकी संसत के नाम थे तो ₹ मैं होब कि आपको यह समझ में आया होगा और फ्यूचर में आपको हेल्प करेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू